आपने मूंग की दाल के चीले कई बार बनाए होंगे और खाए भी होंगे। एक बार आप मेरे तरीके से बना के खाइए, यकीन मानिए आपको बेहद पसंद आएँगे। इसे खाएँगे हम हरी चटनी के साथ। इसे मैंने कैसे बनाया, चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। ये मैंने 200 ग्राम मूंग की दाल ली है, ये छिलके वाली दाल है। आप चाहें तो इसे बिना छिलके वाली दाल से भी बना सकते हैं। इसको मैंने ढाई घंटे पहले भिगो के रख दिया था। अब ये दाल फूल के डबल हो गई है। इसको धो के मिक्सी के जार में पीस लेते हैं। सारी दाल को मिक्सी के जार में डाल देते हैं। इसी के साथ जार में एक इंच अदरक का टुकड़ा, तीन से चार हरी मिर्च डाल के इसको पीस लेते हैं। अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। अब ये दाल पीस चुकी है, चलिए इसको बर्तन में निकाल लेते हैं। अभी मैंने इसमें कोई पानी नहीं डाला है। अगर आपको पीसते समय कोई दिक्कत हो रही हो तो उसमें आधा कप पानी डाल के आप इसे पीस लें। ये दाल अभी गाढ़ी है। पानी डाल के बैटर तैयार कर लेते हैं, जो ज़्यादा न पतला हो न ज़्यादा थिक हो। इस तरह का बैटर हमें तैयार करना है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब इन सबको आधा मिनट तक चलाते हुए मिला लेंगे। चलिए अब इसको साइड में रखते हैं और इसके लिए फिलिंग तैयार करते हैं। फिलिंग के लिए मैंने लिए आधा कप मटर के दाने, एक शिमला मिर्च को बारीक काट लिया, एक प्याज को बारीक चॉप कर लिया है और एक गाजर को बारीक काट लेंगे। इसके साथ ही 100 ग्राम पनीर को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब पैन को गरम करके एक चम्मच उसमें तेल डालेंगे। जब तेल गरम हो जाए तो उसमें चौथाई चम्मच हींग डालेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जब जीरा तड़कने लगे इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ प्याज, कटी हुई शिमला मिर्च, मटर के दाने, कटी हुई गाजर। इसमें डाल देंगे चौथाई चम्मच नमक। इन सब्जियों को चला लेंगे। दो मिनट तक सब्जियों को चलाते हुए पकाएँगे। चलाते हुए सब्जियों का सिर्फ कच्चापन दूर करना है, उन्हें पूरी तरह पकाना नहीं है। अब सब्जियों का कच्चापन दूर हो गया है। गैस की फ्लेम को इस वक्त हम बंद कर देंगे और सब्जियों को ठंडा होने देंगे। जब तक सब्जियां ठंडी हो रही हैं तब तक चलिए चटनी बना लेते हैं। जार में मैंने हरी धनिया ले ली है। धनिया की पतली डंडियों को मैंने ज़्यादा लिया है, इससे चटनी का टेस्ट अच्छा आता है। इसके साथ ही जार में मैंने दो हरी मिर्च, चार पांच लहसुन की कलियां, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक टमाटर को बड़ा बड़ा काट के डाल दिया। अब इसमें चौथाई चम्मच काला नमक, चौथाई चम्मच सफ़ेद नमक, चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा डाल देंगे। अब इसमें आधे नींबू से भी कम नींबू का रस डाल के सबको पीस लेंगे और चटनी तैयार कर लेंगे।
सब्जियाँ भी ठंडी हो गई हैं, इसमें डाल देंगे घिसा हुआ पनीर। आप इस सब्ज़ी में आमचूर पाउडर या चाट मसाला, हरी मिर्च या लाल मिर्च कोई भी मसाले डालें, मैंने ये सब नहीं डाले हैं। ऊपर से डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। चलाते हुए मिला लेंगे। अब ये फिलिंग तैयार हो गई है। गैस पर तवा गरम करेंगे, उस पर एक चम्मच तेल डालेंगे और टिश्यू पेपर की सहायता से उसे चिकना कर लेंगे। अब चमचे में बैटर लेंगे और गोल गोल घुमाते हुए फैला लेंगे। इस वक्त गैस की फ्लेम को हाई रखें। बैटर फैलाने के बाद गैस की फ्लेम को धीमा कर लेंगे। जब चीला हल्का सा सिक जाए, तब इसके चारों तरफ तेल डाल देंगे। थोड़ा सा ऊपर भी डाल देंगे। चीला एक तरफ से सिक चुका है, ये देखिए उसने किनारी छोड़ दी है। अब इसे हम धीरे से पलट लेंगे। ये देखिए चीला एक तरफ अच्छे से सिक चुका है। दूसरी तरफ भी कुछ सेकंड्स के लिए सेक लेंगे। चलिए इसको पलट लेते हैं। ये दूसरी तरफ भी सिक गया है। जो सब्जियां तैयार की थी वो चीले पे एक तरफ डाल के फैला लेंगे और दूसरी तरफ से पलट के इसको कवर कर देंगे। चीला बन गया है। चलिए इसको प्लेट में निकालते हैं। इसे खाएंगे हम हरी चटनी के साथ।